Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। 13th अप्रैल के तीनों शिफ्ट का पेपर हो चुका है, शिफ्ट 1, शिफ्ट 2 और शिफ्ट 3। शिफ्ट 1 के भी टोटल 25 क्वेश्चंस मिल चुके हैं, शिफ्ट 2 के भी 25 क्वेश्चंस और शिफ्ट 3 के भी 25 क्वेश्चंस मिल चुके हैं। ठीक है, उम्मीद है कि इस 75 क्वेश्चंस में से 65 प्लस क्वेश्चंस तो डेफिनेटली एकदम करेक्ट होगा, क्योंकि स्टूडेंट्स अपना बोलते रहते हैं क्वेश्चंस, तो उसमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जो कि करेक्ट नहीं आ पाते हैं। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट ने अपना रिव्यू दिया है, बाकी चैनल्स को मैंने देखा है, उसको देखते हुए मैं बोल सकता हूँ कि 65 प्लस क्वेश्चंस तो इसमें से आपके करेक्ट हैं। समझ गए, बाकी आप लोग कॉमेंट करते रहेंगे। और लेट इसलिए हो गया है वीडियो बनाने में क्योंकि सभी शिफ्ट के क्वेश्चंस आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, इस समय तक वीडियो बनाते बनाते जो है यही टाइम मिलता है, इसलिए मैं आपको इस टाइम पे सभी क्वेश्चंस को एक साथ मर्ज करके आपको अपडेट कर रहा हूँ। ओके, चलिए देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए, पहला ही क्वेश्चन जो है बहुत अच्छा क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन पूछा गया था कि what is the capital of Canada. देखिए, कंट्री कैपिटल से क्वेश्चन आ रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि कंट्री कैपिटल अब जो है वो करेंसी पे स्विच करने वाला है। ठीक है, तो आप लोग करेंसी भी देख के जाएंगे। तो कनाडा का कैपिटल ओटावा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए बुक एंड ऑथर से फिर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि who is the author of 40 year with Abdul Kalam. ठीक है, शिवातनु पिलई जो है इस बुक के ऑथर है। नेक्स्ट है बाबरनामा, इसको किस लैंग्वेज में लिखा गया था? Baburnama was written in which language? तो पर्शियन लैंग्वेज यहाँ पर करेक्ट होगा, पर्शियन। देखिए ये क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चंस के लिए तो मैंने आपको बताया भी था कि ये सब टाइप के क्वेश्चंस पिछले साल भी आते हैं और इस साल भी आएंगे कि ICC spirit of the decade award 2021 किसको दिया गया है? तो महेंद्र सिंह धोनी को दिया गया है। बगलिहार डैम, देखिए डैम से बराबर क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, रिवर से डैम से, तो ये पूरा पढ़ के जाएंगे। तो बगलिहार डैम जो है ये किस नदी के ऊपर है? चेनाब करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है who got Mulak medal recently in December 2020। तो ये किसको मिला है मेडल? तो अजिंक्य रहाणे को मिला है। Chief election commissioner of India पूछा गया है, सुनील अरोरा। बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक है, इस टाइप के पूरा पढ़ लेंगे आप। नेक्स्ट है who got entrepreneur of the year award 2019, तो किरण मजुमदार शॉ को दिया गया था। एशियन डेवलपमेंट बैंक कब फाउंडेड हुआ था? 1966 में हुआ था। नेक्स्ट शिफ्ट वाले आप अलर्ट रहें, डेट याद करके जाएंगे। जोशना चिन्नप्पा जो है ये किस खेल से संबंधित है? इंडियन प्रोफेशनल स्क्वैश प्लेयर से ये संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यंगेस्ट मेयर कौन है? सबसे यंगेस्ट मेयर केरल के हैं ये। यंगे who is the youngest mayor of Kerala? Kerala के कौन है यंगेस्ट मेयर? सिर्फ 21 साल की उम्र में इन्होंने बन, आ, मेयर बन गए हैं, तो इनका नाम है आर्या राजेंद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है where is second round table conference took place, कहाँ पे हुआ है second round table? London UK में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन एक जो है स्कीम से पूछ दिया था यहाँ पर कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम जो है ये लॉन्च हुआ था, इसके तहत कितना अमाउंट दिया जा रहा था? तो टोटल सिक्स थाउजेंड रुपीज़ दिए जा रहे थे, दो हज़ार का एक इंस्टॉलमेंट दिया जा रहा था और ऐसे तीन इंस्टॉलमेंट देने थे। नेक्स्ट है कि twenty fourth external zonal council 2020 को किसने चेयर किया था, प्रेजेंट थे वहाँ पे union home minister Amit Shah present थे। नेक्स्ट है शॉर्टकट की पूछा गया है आपसे, ठीक है, अंडो का एम एस वर्ड में, तो कंट्रोल प्लस जेड होता है। नेक्स्ट है who made Ghiyasuddin Balban as the prime minister, Nasir Uddin Mohammad जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पूछा है कंबाला फेस्टिवल जो है ये इस फेस्टिवल में कौन से जानवर का रेस होता है, तो बफेलो रेस, ठीक है, और ये कर्नाटक का फेस्टिवल है। Gahirmatha marine bird sanctuary, sorry गही गहिरमाथा मैरीन सेंचुरी ये कहाँ सिचुएटेड है? उड़ीसा में जो है सिचुएटेड है। नेक्स्ट है Lionel Messi footballer is from which country, किस कंट्री से हैं? अर्जेंटीना यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है the yellow colour of urine is due to which pigment, ठीक है, तो यूरोक्रोम यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दिया हुआ है study of map in geography is called, तो कार्टोग्राफी होता है। नेक्स्ट है इंस्ट्रूमेंट से पूछा गया है question measuring height of plane is through, तो ऑल्टीमीटर यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपसे Yodhavu mobile app is launched by which government, तो केरला गवर्नमेंट यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि India's first earth imaging satellite in geostationary orbit, ठीक है, राइट आंसर क्या होगा? जी सैट वन है यहाँ पर। नेक्स्ट है science of producing plant in agriculture for food, agronomic यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है थर्टीन अप्रैल के सेकेंड शिफ्ट में क्या क्या क्वेश्चन आए थे। पहला क्वेश्चन था कि who is the highest made paid athlete of the year 2020, सबसे हाईएस्ट मेल पेड एथलीट कौन थे? रॉजर फेडरर थे। फीमेल में नाओमी ओसाका। नेक्स्ट है राज्यसभा कब सबसे पहली बार फॉर्मुलेटेड हुआ था? 1952 में हुआ था। इंपॉर्टेंट डेट से क्वेश्चन आ रहा है। नेक्स्ट है जो ग्रीन कलर होता है फायर क्रैकर्स में वो किसके प्रेजेंस से होता है? तो बेरियम और बेरियम नाइट्रेट यहाँ पर राइट आंसर है। देखिए मिलिट्री एक्सरसाइज से भी क्वेश्चन पूछा गया है, पैसेक्स मिलिट्री एक्सरसाइज जो है ये किस दो कंट्रीज के बीच में होता है? तो Indian navy and Russian navy यहाँ पर राइट आंसर होगा। स्मॉल पॉक्स वैक्सीन जो है ये इंट्रोड्यूस किया था किसने? तो एडवर्ड जेनर ने किया था। नेक्स्ट है who is the chairman of FICCI as of March 2021, Uday Shankar यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चीफ मिनिस्टर पूछा गया है उत्तराखंड का, तो तीर्थराज रावत हैं। नेक्स्ट है किसने जो है सीनियर नेशनल बिलियर्ड चैंपियनशिप 2020 का जीता था? पंकज अडवाणी ने जीता था। आशा एक ऐप है जिसको लॉन्च किया था किस स्टेट गवर्नमेंट ने? तो हरियाणा स्टेट गवर्नमेंट ने, ठीक है। होयसालेश्वर टेम्पल ये कहाँ है? तो हसन डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, देखिए सेंसस से क्वेश्चन बार बार आ रहे हैं। लिस्ट पूछा गया है लीस्ट पॉपुलेटेड डिस्ट्रिक्ट के बारे में, तो ये अरुणाचल प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, लाहौल स्पीति। नेक्स्ट है अलकनंदा रिवर जो है ये ओरिजिनेट होती है कहाँ से, कहाँ से निकलती है? तो Sandopad glacier in Uttarakhand. Next question है कि hot air balloon safari was started recently in October 2022, sorry 2020 in which national park? Okay, तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क में पूछ, बांधवगढ़ नेशनल पार्क यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ये जो हॉट एयर बैलून सफारी है ये स्टार्टेड किया गया था किस नेशनल पार्क में? तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क में। नेक्स्ट है कि pan India survey in 2021 February was organised by, तो पैन इंडिया सर्वे जो कि फरवरी 2021 में हुआ है ये ऑर्गेनाइज्ड किया था किसने? संतोष गंगवार ने, वो जो कि यूनियन लेबर मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट है कि फिनेंशियल सेक्रेटरी ऑफ इंडिया कौन है? तो अजय भूषण पांडे हैं। नेक्स्ट फेमस डन, डनहिल कप जो है ये रिलेटेड है किस स्पोर्ट से? डनहिल तो गोल्फ से रिलेटेड है। नेक्स्ट है वोटिंग राइट, देखिए आर्टिकल से क्वेश्चन आ रहे हैं तो आर्टिकल्स एक इंपॉर्टेंट कंटेंट है। और देखिए कल ही मैंने आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिया था कि ये सबसे आने वाले हैं, सारे वहाँ से हैं या नहीं है। आर्टिकल 326 है यहाँ पर। चंद्रयान 2 जो है लॉन्च किया था इसरो कब? तो 22 जुलाई 2019 में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल का नाम पूछा गया था, तो टेड्रोस एडहॉम है ये यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट हुआ था उसमें जो है असम की तरफ से कौन लीड कर रहे थे? तो मनीराम दत्ता गुरु, गुरु जो है यहाँ पर वो लीड कर रहे थे। नेक्स्ट है ग्रैंड ट्रंक रोड, ये किसने कंस्ट्रक्ट करवाया था? तो शेर शाह सूरी ने करवाया था। देख रहे हैं ये सब कितना रिपीटेड क्वेश्चन है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है ये भारत सबसे पहली बार कब आया? तो यहाँ पर 1600 एडी। ये सब तो एकदम बच्चा वाला क्वेश्चन हो गया। ये भी बच्चा ही वाला है कि लाइट बल्ब को किसने इन्वेंट किया, तो आपको भी पता है थॉमस अल्वा एडिसन है। नेक्स्ट है प्रेसिडेंट पूछा गया सीचेल्स के, तो कौन है यहाँ पर? वेवेल है। नेक्स्ट है भरतपुर बर्ड सेंचुरी, ये कहाँ सिचुएटेड है? राजस्थान में सिचुएटेड है। अब देखते हैं हम लोग थर्ड शिफ्ट का क्या क्या क्वेश्चन जीके का आया है। स्टडी ऑफ सेल के बारे में पूछा गया है, ठीक है। स्टडी ऑफ सेल क्या होता है, काइटोलॉजी यहाँ हो जाएगा। नेक्स्ट है फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज के बारे में आपसे पूछा गया था, कुछ ऑप्शंस थे वहाँ पर, तो क्या यहाँ पर पास्कल जावा जो है ये रिलेटेड है फोर्थ जनरेशन से। बांग्लादेश का कैपिटल पूछा गया, फिर से पूछा गया है नेक्स्ट शिफ्ट में एक दूसरे देश का कंट्री का कैपिटल, तो बांग्लादेश ढाका। नेक्स्ट है कि गंडक रिवर को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है, तो सपत गंडकी गंडकी और नारायणी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है कि what makes a computer do something against our will. तो कंप्यूटर में जब वायरस हो जाता है तभी तो वो कंप्यूटर अनवांटेड चीज़ करने लगता है, हैंग मतलब हैंग हो जाता है, तो वायरस यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि गांधी और इरविन के बीच में जो पैक्ट हुआ था वो कब साइंड हुआ था? 1931 के मार्च में। नेक्स्ट है when where did Gautam Buddha attend Nirvana, ठीक है, उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? कुशीनगर यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है चंद्रगुप्त वन की जो है डॉटर का नाम पूछा गया है, तो प्रभावती गुप्ता यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन आर्टिकल से पूछा गया था कि राइट टू प्रॉपर्टी जो है ये डिफाइंड है किस आर्टिकल में, तो article 300 A forty fourth amendment act 1978। Next question पूछा गया था कि फिफ्टी फिफ्थ ज्ञानपीठ अवार्ड जो है 2020 में किसको दिया गया है, तो अकीतम को दिया गया था। नेक्स्ट है कि आउटर हिमालय का अदर नेम क्या है, आउटर हिमालय के दूसरा नाम के बारे में पूछा गया था, शिवलिक हिमालय यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि what are the teeny openings present on the leaves called is stomata. Next एक बुक एंड ऑथर से पूछा गया था कि ये जो है हिट रिफ्रेश, ये बुक को किसने लिखा है, तो सत्य नाडेला ने लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है who became the president of Poland in October 2020, एक और प्रेसिडेंट के अपॉइंटमेंट से पूछा गया है, तो एंड्रेज डूडा जो है यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फर्स्ट गोल्ड मेडल जो है किसने जीता था कॉमनवेल्थ 2018 में, तो मीराबाई चानू जो है यहाँ पर राइट आंसर है। एक इंस्ट्रूमेंट से पूछा गया था, यहाँ पर ऐसा यूनिट पूछा गया है लुमिनस इंटेंसिटी का, कैंडेला होगा। नेक्स्ट है कि किसने जो है विटामिन्स को डिस्कवर्ड किया था, ठीक है, तो कैसिमिर फंक यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि which state has granted industries status to sports, तो मिजोरम यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि in 2019 who shot down an airplane of Ukraine, Iran यहाँ पर राइट आंसर है। और ये क्वेश्चन तो पहले ही आउट हो चुका था कि ये आने वाला है एग्जाम में कि DSP of Assam police in February कौन बनी है अभी, तो ये हिमा दास यहाँ पर राइट आंसर है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, ये तो मतलब मतलब क्या बोले इसको, पुराना टाइप का क्वेश्चन है जो कि बहुत बार पूछा जाता है बिस्मिल्लाह खान के बारे में, शहनाई बजाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि विच चैनल सेपरेट्स, चैनल से क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा चैनल है जो कि अलग करता है लक्षद्वीप आइलैंड को इंडोनेशिया के सामराथा आइलैंड से, तो 9 डिग्री चैनल हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया एक और इजी क्वेश्चन कि टेन्योर के बारे में पूछा गया है कि what is the tenure of member of Rajya Sabha, 6 years होता है, लोकसभा का 5 इयर्स होता है। नेक्स्ट है ब्लू विट्रॉल का केमिकल यहाँ पर नाम पूछा गया आपसे, तो कॉपर सल्फेट यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रामानुजन प्राइज 2020 के लिए किसको मिला है, किसको मिला है रामानुजन प्राइज, तो डॉक्टर कैरोलिना अराउजो का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए, तो ये सारे क्वेश्चंस जो आप देख रहे हैं 75 क्वेश्चंस, इस क्वेश्चंस को देखकर ये तो समझ में आ रहा है कि जीके में 15 से 16 ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आप ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, बना सकते हैं। और जो रिमेनिंग 8 से 10 क्वेश्चन है, इसके लिए अगर आपने और भी स्टडी किया होगा, करंट अफेयर्स आपने पिछले 6 7 8 महीना का पढ़ा होगा, ठीक है, जो पीडीएफ दिए जा रहे हैं, जो आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, अगर आप अच्छे से करेंगे तो स्कोर आपका बहुत अच्छा आने वाला है, ठीक है। तो कल वाले शिफ्ट लोगों के लिए ऑल द बेस्ट. क्वेश्चंस को देख के जाइए, क्वेश्चंस कुछ रिपीट भी हो सकते हैं, इसीलिए मैं सारे क्वेश्चंस को आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो कल फिर इस टाइम पे जो है 14 अप्रैल का सभी शिफ्ट का क्वेश्चन जो है आपको अपडेट करवा दिया जाएगा। पीडीएफ आप जो है SSC Crackers के टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं और इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहां के लिंक से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो कल मिलते हैं आपसे फिर, तब तक के लिए all the best and good night.